नमस्कार बाईजूज एक्जाम प्रैप आईएस हिंदी प्लेटफार्म पर आपका स्वागत है दोस्तो आज की बड़ी खबर में हम लोग बात करेंगे चीन भूतान सीमा वारता तो दोस्तो इस वारता के बारे में चर्चा करते हुए हम लोग डिसकस करेंगे कि चीन और भूतान के वीच किन-किन स्थानों को लेकर के विवाद है और भारत तथा भूतान के भी सम्बंध कैसे हैं भारत का क्या इंट्रेस्ट है भूतान को लेकर के इन सब मुद्दों पर चर्चा करेंगे और चीन क्यों भूटान पर अपनी नजर गड़ाए हुआ है तो इन सब मुद्दों पर हम लोग चर्चा करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चाइना भूटान एग्री टू मूब फारवर्ड आन रोड मैप फार देयर बाउंडरी टाप तो दोस्तों यह तीन चर्णो वाला रोड मैप अभी सारवजनिक नहीं किया गया है 1984 से 1984 के बाद से चीन और भूटान के बीच बादचीत मुख रूप से भूटान के पस्चिब में डोकलाम सहित और उत्तर में उनकी 477 किलोमीटर लंबी सीमा पर बिवादिच छेत्रों पर रही है दोस्तों अपनी सीमा वारताओं को तेज करने के लिए तीन चर्णी रोड मैप पर एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर करने के 15 महीने बाद चीन और भूटान ने घोसना की है कि सभी चर्णों के कारियानवन को एक साथ आगे बढ़ाने के लिए एक सकारात्मक सहमती पर पहुँच गया है यह रोड मैप तो दोस्तों यहाँ पर बात धान देने वाली है कि यह जो खबर है कि चीन और भूटान सीमा विवात को सुलजाने के लिए बादचीत में तेजी लाने पर दोनों देश सहमत हो गए है और दोस्तों दोनों देसों पर सहयुक्त बयान के अनुसार चीन भूटान सीमा मुद्दे पर 11.20 जिसे एजियम कहेंगे चीन के कुनमिंग शहर में 10 से 13 जनवरी तक आयोजित की गई थी तो दोस्तों यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि भूटान और चीन के बीच जो विवाद के बिंदू हैं जैसे कि यह डोकलाम 2017 में यहां चर्चा में आया इसी तरह से यहां पर देख सकते हैं जकार लूंग इसी तरह से आप लोग देख सकते हैं पासम लूंग और संग्ति वन जीव अभ्यारन तो दोस्तो भूटान और चीन के बीच की जो सीमा रेका है 400 किलो मीटर यानी भूटान चीन के साथ 400 किलो मीटर से अधिक लंबी सीमा साजा करता है भूटान शेयर एन ओवर 400 किलो मीटर लांग बॉर्डर बिथ चाइना दोस्तो डोकलाम यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि डोकलाम चीन भूटान के उत्तर घाटियों में देख रहे हैं आपर चीन भूटान के उत्तर घाटियों को पश्चिम में चारागा भूमी यानी डोकलाम सहित से बदलना चाहता है जो कि कुल 269 स्क्वाइर किलो मीटर है यानी चाइना वान टू इक्चेंज दा वैली टू दा नौर्थ भूटान विद दा पाश्चर लैन टू वेस्ट इंक्लूडिंग डोकलाम टोटलिंग 269 स्क्वाइर किलो मीटर लेकिन दोस्तों यहाँ चीन की मनसा कुछ अलग ही है क्योंकि यह चीन भारत और भूटान के ट्राई जंक्सन पर है तो इससे भारत को नुक्सान हो सकता है यही कारण है कि भारत इस वारता में लगातार नजर बनाए हुआ है दोस्तों इसी तरह से जकारलूंग की बात की जाए तो जकारलूंग और पासमलूंग वैली है यह लोकेटिड नियर तिबबत तु भूटान स नौर्थ विच मीजर्स 495 स्कौाइर किलोमीटर तो दोस्तों यह जो दोनो घातियां है भूटान के उत्तर में तिबबत के पास इस्तित है जो कि 495 स्कौाइर किलोमीटर छेतर में फैली हुई है इस पर वो अपना अधिकार चाहता है चीन यही इन मुद्दों को लेकर के विवाद है इसी तरह से संक्तिंग वन जीव अभ्यारन पर योजना जो कि चाइना क्लेम दिस एरिया इस्टरन भूटान एज इस ना हुथ यह जो यहाँ पर आप देख सकते हैं चाइना यहाँ पर क्लेम करना चाहरा है जबकि यहां उनाचल प्रदेश के सटा हुआ है तो यहाँ पर कहीं न कहीं देखा जाए तो चीन जो है भूटान के माध्यम से भारत को घेरने की कोशिस में है तो दोस्तो चीन के द्वारा भूटान की पूर्वी सीमा पर अपनी दावेदारी पेस की गई आश्चर जनक बात यहाँ है कि भूटान की पूर्वी सीमा किसी भी प्रकार से चीन के साथ सीमा साजा नहीं करती इतना ही नहीं सेयुक्त रास्ट विकास कारेक्टरम के नेतित में आयोजित होने वाला बैस्विक परियावरन सुभिधा सम्मेलन में भूटान के संग्तिंग यहां पर आप देख सकते हैं संग्तिंग वाइड लाइफ सेंचुरी है पूरी तरह सारुनाचल प्रदेश को स्प जा करता है सोचिए और यहां पर चीन अपना अधिकार जताना चाहता है तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि यह ब्रीफ ओवर्विव आप बाउंडरी डिस्पीट बिडवीन इंडिया और भूटान इन पॉइंट्स को भी जरू देखेगा चुकि भूटान एंड चाइना रही है यहां पर आप देख सकते हैं सेंग्टेंग के लिए मैंने बताया तो इन सब मुद्दों को लोग कर यानि सेंग्टेंग यहां पर आप देख सकते हैं पासमलूंग जकारलूंग और डोकलाम इन सब छेतरों को लेकर के चीन के मध्य विवाद है अब बात आती है कि भारत और भूटान की मित्रता की बात की जाए तो दोस्तों भावगोलिक और सांस्कृतिक कारकों के आधार पर देखा जाए तो भारत यो भूटान के संबंध प्राचीन कालसिया तूट रहे हैं स्वतंता प्राप्ति के पश्चाथ भारत भूटान के बीच संबंधों में अ उनकी रक्षा दायुत भारत पर आ गया और इस संधी को वर्स 2007 में संसोधित भी किया गया जिसमें भारत द्वारा भूटान को स्वतंतर विदेश नीति के निर्धारण के लिए प्रेरित किया गया और दोस्तों वर्स 1968 में भूटान के साथ भारत के राजनाइक संबंधों की सुरुवात हुई और वर्स 2018 में राजनाइक संबंधों के 50 वर्स पूर्ण हुए दोस्तों इसी तरह से वर्स 1971 में भूटान संयुक्त रास्ट का सदस से बना जिसमें भारत की साहमती थी और यही कारणे कि आज संयुक्त रास्ट से विशेश साहता इसको मिलती है भारत की उत्तरी प्रतिरक्षा व्यवस्था में भी भूटान की एचिल्स हिल्स की संग्या दी जाती है यहा भारत की सुरक्षा व्यवस्था के लिहास से बेहत संवेदन सील चेतर है तो चुम्बी घाटी चेतर यहाँ पर आप देख सकते हैं चुम्बी घाटी चेतर से चीन की सीम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट हो छेत्र में स्थिर्ता तथा आतंकवात के विरुध कारवाई बी बी आईयन बांगलादेश भूटान इंडिया और नेपाल परियोजना इन सभी छेत्रों में भारत भूटान दोनों अच्छे सायोगी हैं। दोस्तो भारत अध्यात्मिक कूटी नीति के माध्यम से चुकि भूटान में जोंग धार्मिक मठों और प्रसासनिक केंद के रूप में रहें। ऐसे में दोनों देसों के बीच काफी अच्छे और मधुर संबंध हैं। कोई भूमिका ना हो लेकिन भूटान ने साफ कर दिया था कि इस संबंध में जो भी बात होगी वा भारत की मौजूदगी में होगी। तो भारत और भूटान के बीच कोई एतिहासिक संधी चीन को हमेशा खटकती रही है। और भूटान भारत के लिए कितना महात्पूर्ण है रणनितिक डिश्टकोर्ण से ऐसे में चीन का यहास्तक चेप भारत को यहाँ पर पूरी तरह से इस वारता में भी ध्यान रखना होगा। दोस्तो आज के लिए आप लोगों के लिए प्रस्न है कि भूटान को भारत के कौन कौन से राज्य इसपर्श करते हैं। दोस्तो दूसरा महात्पूर्ण प्रस्न है कि भारत ने भूटान के बीच राजनाइक संबंध कब से है। इस तरह से इन दोनों प्रस्नों के उत्तर जरूर दीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का भी ये वीडियो आपनों को अच्छा लगेगा। यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूले। धन्यवाद